गुड मॉर्निंग एवरीवन बेटा, मैं आज आप लोग को हिंदी में सही मात्रा लगाओ बताऊंगी। आप लोगों ने अब तक आ से लेकर अंक तक की मात्रा सीख लिया है, ठीक है? यहाँ पे जो भी शब्द मैंने राइट किया है बेटा, उसमें मात्रा क्या है? मिसिंग है, मात्रा छूटा हुआ है। आपको सही मात्रा लगाना है और उस शब्द को इसके सामने राइट करना है। तो चलिए देखते हैं। नंबर वन में देखिए, यहाँ पे क्या राइट है बेटा? ज, ल, ब में बड़ी, जलबी। तो इसमें जब आप ल के ऊपर एक कार की मात्रा लगाएंगे, कौन सी मात्रा लगाएंगे बेटा? एक कार की मात्रा लगाएंगे, तो ये क्या बन जाएगा? जलेबी। तो आप सही मात्रा आपको लगाकर उस शब्द को उसके सामने आप यहाँ पर आपको राइट करना है। ज, ल में ए की मात्रा और ब में बड़ी ई, तो क्या बन जाएगा बेटा? जलेबी। नेक्स्ट नंबर में देखिए, ढ, ल, क, यहाँ पे लिखा हुआ है ढलक, और ढ में आपको मात्रा लगाकर इसको सही शब्द बनाना है। तो ये क्या हो जाएगा बेटा? ढ में कौन सी मात्रा लगेगी? ढ में ओकार की मात्रा लगेगी। इसको आप कैसे राइट करोगे? ढ में ओकार ढो ल क, ये क्या बन गया? ढोलक। नेक्स्ट बेटा देखते हैं, स, म और स में आ की मात्रा समसा। तो यहाँ पे बेटा म में आप ओकार की मात्रा लगाएंगे। अब देखिए, स, म में ओकार की मात्रा मो और स में आकार, तो क्या बन गया? समोसा। ठीक है, तो आप लोग को मात्रा लगाकर उस शब्द को उसके सामने राइट करना है। नीचे जो भी शब्द राइट किए हुए हैं बेटा, इसको आप लोग खुद से करेंगे। तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पे देखिए नंबर फोर में बेटा ख, ल में औकार, ल ना, खलौना लिखा हुआ है। आप यहाँ पे ख में कौन सी मात्रा लगाएंगे? छोटी की मात्रा। तो क्या बन जाएगा? खिलौना। क्या बनेगा? खिलौना। नेक्स्ट है बेटा म, स में आ की मात्रा सा, मसा। अब म में औकार, म में कौन सी मात्रा आप लगाएंगे बेटा? औकार की मात्रा लगाएंगे। म में औकार म, स में आ की मात्रा सा, तो ये बन गया मौसा।
नेक्स्ट है प त ग, पतग। पतग में कौन सी मात्रा मिसिंग है बेटा? त के ऊपर आप अंक की मात्रा अगर लगाते हो तो क्या बन जाएगा? पतंग। क्या बन जाएगा? पतंग। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, त र में आ की मात्रा, रा क, तराक लिखा हुआ है यहाँ पे। और आप लोगों ने एकार की मात्रा में एक शब्द पढ़ा था बेटा, तैराक। जो तैरते हैं उसको क्या बोलते हैं? तैराक। तो तैराक आप कैसे राइट करेंगे? त में एकार की मात्रा तै, र में आ की मात्रा रा, क, तो क्या हो जाएगा? तैराक। आगे है बेटा व छ लिखा हुआ है, वक्ष। व में आप री की मात्रा लगाइएगा तो ये बन जाएगा बेटा वृक्ष। व में री की मात्रा व्री और यहाँ पे संयोगी छ, तो क्या बन गया? वृक्ष। नेक्स्ट है अ में आ की मात्रा आ और ल, आल। तो आप यहाँ पर अ में आकार और ल में बड़े हुआ आप राइट करोगे तो ये बन जाएगा आलू। नेक्स्ट है बेटा सरज। सरज में स में कौन सी मात्रा लगाएंगे? बड़े ऊ की मात्रा लगाएंगे, तो ये क्या बन जाएगा बेटा? सूरज। नंबर इलेवन में देखिए त ल स में बड़ी ई, तलसी यहाँ पर राइट है। अब त में छोटे ऊ की मात्रा लगाइएगा और ल और स में बड़ी ई होगा तो ये क्या बन गया बेटा? तुलसी। ठीक है, तुलसी एक छोटा सा पौधा होता है जिसकी हम लोग क्या करते हैं? पूजा करते हैं। ठीक है, आप लोग भी अपने अपने घरों में तुलसी के पौधे देखे होंगे। और नंबर ट्वेल्व में है बेटा क म ज, यहाँ पे कमज लिखा हुआ है। आप म में कौन सी मात्रा लगाइएगा? बड़ी की मात्रा, तो ये बन जाएगा क, म में बड़ी की मात्रा मी ज, क्या बन गया बेटा? कमीज। तो आप लोग को ये क्या करना है, हिंदी की कॉपी में गुड हैंडराइटिंग में बेटा इसको आप लोग राइट करोगे। और यहाँ तक मैंने आपको बता दिया है। और नीचे जो शब्द का मात्रा छुटा हुआ है बेटा उसका सही मात्रा लगाकर उसके सामने आपको राइट करना है। ओके बेटा, thank you, have a nice day.